Hello friends, welcome to my channel. तो आज के video में मैं एक ऐसी मैजिकल होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो कि इस समर के सीज़न में बहुत काम आने वाला है आपके। और इसे बनाने के लिए आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है, ये आपके घर पर बल्कि किचन में ही ये मौजूद होगा। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। video पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा टमाटर, और टमाटर हर किसी के घर में अवेलेबल होता ही है। टमाटर में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें विटामिन सी और विटामिन ए होता है जो हमारे स्किन को रिलैक्स करने में और टैनिंग हटाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आपकी स्किन डल पड़ गई है, टैनिंग आ गई है, तो आप इस होम रेमेडी को ज़रूर यूज़ करें। ये आपके स्किन को हेल्दी और सुंदर बनाने में बहुत ही ज़्यादा, बहुत अच्छे से काम करेगा। ये टमाटर खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ-साथ ये स्किन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको दूर करने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अच्छा, यहाँ पर आपको देसी टमाटर लेना है जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा रेड रेड और रसीला होता है। जैसे कि आप video में देख सकते हैं, ये जो टमाटर है कितना रसीला है और ये बिल्कुल रेड है, देसी टमाटर है। तो आपको भी ऐसा ही लेना है और जो साइज़ में बड़ा हो आप कोशिश करें कि आप उसी टमाटर को यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने टमाटर के दो भाग कर लिए हैं कट करके, और हमें एक भाग को, एक जो पीस है इसको हमें यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर यूज़ करेंगे हल्दी। हल्दी यहाँ पर आधे छोटे चम्मच आपको ले लेना है और यहाँ पर आपको इसके ऊपर डाल लेना है। तो video को आप ध्यान से बिना स्किप किए हुए देखिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर बहुत ज़रूरी बात बताने वाली हूँ आपको जो कि आपके काम आने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको हल्दी ले लेना है और इसके ऊपर डाल लेना है हमको, और हम कुछ तरी-, इस तरीके से हम धीरे-धीरे स्क्वीज़ करेंगे ताकि जो हल्दी है वो अंदर चले जाए टमाटर के और टमाटर के रस के साथ ये घुलने लगे। ठीक है, अब इसके बाद हमें जो दूसरी रेमेडी लेनी है वो है लेनी है हमें शुगर यानी कि चीनी। तो यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देने की ज़रूरत है कि अगर आप ये रेमेडी फेस पे यूज़ करने वाले हैं तो चीनी का आप यहाँ पर पाउडर बना के ले सकते हैं, क्योंकि ये चीनी जो है ये थोड़ी मोटी होती है और आप फेस पर आप इसे यूज़ करेंगे तो हो सकता है ये नुकसान पहुँचा सकता है फेस पे। इसलिए अगर आप फेस पे यूज़ कर रहे हैं तो आप चीनी का पाउडर बना के यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप अपने हैंड्स पे या फीट पे यूज़ करने जा रहे हैं तो इसे आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। या फिर दूसरा ऑप्शन आपको मैं बताती हूँ कि अगर आप फेस पे यूज़ करना है और आप, अगर आपके पास टाइम है, आप जल्दबाजी में नहीं हैं, तो आप कुछ कुछ इस तरीके से आप पहले स्क्वीज़ करेंगे जिससे कि जो चीनी है और हल्दी है ये टमाटर के रस में अंदर जाके अच्छे से घुल जाए और चीनी जो है वो थोड़ा मेल्ट हो जाए पहले से। ठीक है, तो आप इस तरीके से आप फेस पे भी यूज़ कर सकते हैं। इसे आपको कुछ देर तक छोड़ना होगा। अगर आपके पास टाइम है तो ठीक है, आप कुछ देर तक इसे रख दें, लगभग पाँच से दस मिनट तक। उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके, आपको हैंड पे यूज़ करना है तो आप तुरंत ही इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ देर तक के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं हम जो ये हल्दी और चीनी है ये टमाटर के रस में अच्छे से घुल चुका है। तो अब हम इसका यूज़ करेंगे।
तो इसे आप हैंड्स पे या जहाँ पर भी आप यूज़ कर रहे हैं, इसे हल्के हाथों से आप धीरे धीरे मसाज करेंगे और मसाज करते हुए इसे लगाना है। तो फ्रेंड्स, गर्मियों में क्या होता है कि हमारी स्किन जो है बहुत जल्दी डिहाइड्रेट हो जाती है, जिससे कि हमारी स्किन डल और और ड्राई दिखती है। तो ऐसे में आप ये जो होम रेमेडी यूज़ करेंगे, इससे आपकी जो स्किन पे अच्छा सा एक ग्लो आ जाएगा, आपकी टैनिंग हट जाएगी और आपकी जो स्किन है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी दिखेगी। तो इस रेमेडी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। टमाटर के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं टमाटर के रस को लगाने से। तो ये आपकी एंटी एजिंग की तरह काम करता है। हमारे स्किन के जो पोर्स होते हैं ना, उसे भी ये श्रिंक करने का काम करता है। तो जब हमारे फेस के पोर्स बड़े हो जाते हैं और खुल जाते हैं तो इसमें गंदगी, धूल और पॉल्यूशन चली जाती है और जो हमारी स्किन की नेचुरल ऑयल है उसके साथ मिल जाते हैं ये। और यही वजह है कि हमारे फेस के जो पोर्स हैं वो बंद हो जाते हैं और पिंपल्स और ये सब एक्ने की प्रॉब्लम होने लगती है। तो टाइम टाइम पे हमें अपने पोर्स को क्लीन करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि पोर्स खुलने के बाद एक तो पॉल्यूशन डर्ट जो भी होता है वो हट जाता है और टैनिंग भी हट जाती है, हमारी स्किन हेल्दी लगने लगती है। तो इस वजह से हमें एक बार ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो यहाँ पर कम से कम 10 मिनट तक मैंने मसाज किया है। मसाज करने के बाद हमें 10 मिनट तक छोड़ देना है और उसके बाद हम इसे वॉश कर लेंगे नॉर्मल वाटर से। और धुलने के बाद हम कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम या ऑयल कुछ भी हम लगा सकते हैं, नारियल तेल भी लगा सकते हैं, जिससे कि हमारी स्किन जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी रहेगी। तो यहाँ पर मैंने नारियल तेल का यूज़ किया है हैंड वॉश करके। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फ़र्क देखने को मिल रहा होगा। I hope ये video आपको ज़रूर हेल्पफुल लगी लगी होगी। तो अगर आपको ये video पसंद आई होगी तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। तो मैं मिलूंगी नेक्स्ट video में। Thanks for watching.